बहु कहा मर गई, अंदर से आवाज आई जिन्दा हूँ माजी, तो फिर मेरी चाय क्यों अभी तक नहीं आई, कब से पूजा करके बैठी हूँ, ला रही हूँ माजी, बहु कुछ चाय के साथ भजिया भी ले आई, सास ने कहा तेल का खिला कर क्या मारो भी, बहु ने कहा ठी माजी ले जाती हूँ, सास ने कहा रहने दे, अब बना दिया है, तो खा लेती हूँ, सास ने भजिया उठाई, और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने, बहु माजी मुझे कप्ड़े धोने हैं, मैं जाती हूँ, बहु दरवाजी के पास छिपकर खड़ी हो गई, स का वक्त हुआ, सास ने फिर आवाज लगई, कुछ खाने को मिलेगा, बहु ने आवाज नहीं दी, सास फिर चिल्लाई, भूखे मारोगी क्या, बहु आई, सामने खिचडी रख दी, सास गुस्से से, ये क्या है, मुझे इसे नहीं खाना, इसे ले जाओ, बहु ने कहा, आपक बहु फिर मुस्कुराई, और चली गई, आज इनके घर में पूजा थी, बहु सुबह चार बजे उठ गई, पहले इस्नान किया, फिर फोल लाई, माला बनाई, रसोई साफ की, पकवान और भोज बनाया, सुबह के दस बज गए, अब सास भी उठ चुकी थी, बहु अब प पति भी घर पर थे, पूजा शुरू हुई, सास चिलाती, बहु ये नहीं है, वो नहीं है, बहु दोड़ी-दोड़ी आती, और सब करती, आप दो पहर के तीन बज गए थे, आरती की तयारी चल रही थी, पंडित जी ने सब को आरती के लिए बुलाया, और सब के हाथों मे थाली पकड़ा दी, जैसे ही बहु ने थाली पकड़ी, थाली हाथों से गिर पड़ी, शायद भोज बनाते हुए बहु के हाथों में तेल लगा था, जिसे वो पोचना भोल गई थी, सारे लोग तरह-तरह की बाते करने लगे, कैसी बहु है, कुछ नहीं आता, एक काम भी ठ सा हो गए, पर सास चुप रही, कुछ नहीं कहा, बस यहीं बोल के छोड़ दिया, सीख रही है, सब सीख जाएगी धीरे-धीरे, अब सब को खाना परोसा जाने लगा, बहु दोड़-दोड़ के खाना देती, फिर पानी लाती, करीब सत्तर-असी लोग हो गए थे, इधर द परोस के लोग खाने पर बैठे, बहु ने खाना परोसना शुरू किया, सब को खाना दे दिया गया, जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया, तुमने नमख ठीक नहीं डाला क्या, एक काम ठीक से नहीं करती, पता नहीं मेरे बाता कैसे यह हो ना साहब, वो बस बहाना नुक्स निकालने का फिर वो सब शुरू हो गए ऐसा खाना है ऐसी बहू है ये वो वगयरा वगयरा दिन का खाना हो चुका था अब बहू बर्तन साफकर ने नौकरी के साथ लग गई रात में जगराता का कारिक्रम रखा गया था बहू ने भी एक दो गीत गाने के लिए स्टेज पर चड़ी सास जोड से चिलनाई मेरी नाक मत कटा देना गाना नहीं आता तो मत गा वापस आजा बहू मुस्कुराई और गाने लगी सब ने उसके गाने की तारीफ की पर सास मुप फुलाते हुए बोली इससे अच्छा तो म गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहू मुस्कुराई और चली गई अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पत के आफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक करने लगे उसका पती चिलाता थोड़ा बर्फ लओ तो सास चिलाते यहां दाल नहीं है फ उसके एक दोस्त पर और बोतल तोट गई पत गुस्से में दो जपड अपनी पत्नी को लगाते विए कहता है जाहिल कहिंके देखकर नहीं कर सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता सारे लोग देखने लगे उसकी पत्नी रोते हुए कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसकी दोस् भी बिला रखी है तुने उसे तो महमानों की इज़त और काम करना तक नहीं आता तुमने तो हमारी बेजती कर दी अब आस परोस की औरतों को को और बहाना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुम्हारी वहोंने कोई काम की नहीं है मैं तो पहती हूँ अपने बेटे की दूसरी साधी करा दो छुटारा पाओ इस घमार से सास उठी और अपने बेटे के पास जाकर उसे थपड मारा और कहा अरे नालायक तुमने मेरी बहू को मारा तेरी हिम्मत कैसे हुई तेरी टांग तोड़ दूँगी उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थ कि उसकी मा ने घूरते हुए कहा चुप बिल्कुल चुप यहां दारूपी ने आये हो जबकि पता है आज पूजा है और तुम्हें पाइटी करनी है कैसे संसकार दिये हैं तुम्हारे माता पिता ने और किसने मेरी बहु को जाहिल बोला जरा इधार आओ चपल से मारूंगी कि तेरी सराब तूट गई पापी वो बच्ची सुबह चार बजे से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुबह से नास्ता किया ना दिन का खाना खाया फिर भी हसते हुए सकी बाते सुनते हुए ताने सुनते हुए घर के काम में लगी रही तेरे यार दोस्तों को वो अच अब सास बहु के कमरे में गई और बहु का हाथ पकर कर बाहर लए। सब के सामने कहने लगे किसने कहा था हमारी बहु को घर से निकालके दूसरी बहु ले आना। जरा सामने आओ, कोई सामने नहीं आया। फिर सास ने कहा तुम जानते भी क्या हो इस लड़की के बारे में। ये मेरी मा भी है, बेटी भी। मा इसलिए मुझे गलत काम करने पर डाटती है और बेटी इसलिए कभी-कभी मेरी दिल की भावनाएं समझ जाती है। मेरी दिन राज सेवा करती है, मेरे हजार पाने सुनती है, पर एक सब्द भी गलत नहीं कहती, ना सामने ना पीट पीछें। और तुम कहते हो दूसरी बहु ले आओं। याद है छुटकी की दादी, अपनी बहु की कर्तूत। सास ने गुस्से से पडोस की महिला को कहा, अभी पिछले हपते ही तुम्हें मिया बीबी भूखे छोड घूमने चले गए थे। मेरी इसी बहु ने साथ दिनों तक तुम्हारे घर पर खाना पानी यहां तक ही तुम्हारे पैर दबाने जाती थी, और तुम इसे जाहिल बोलती हो, जाहिल तो तुम सब हो, जो कोईले और हीरे में फर्क नहीं जानते। अगर आइंदा मेरी बहु के बारे में किसी ने एक लग्ज भी बोला, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। क्योंकि ये मेरी बहु नहीं, मेरी बेटी है। बहु सिस्किसाई लेते हुए फिर कमरे में चली गई। सास ने एक प्लेट उठाई और भोजन परोसा, बहु के कमरे में खुद ले रही। सास को भोजन लाते देखा तो बहु ने कहा, अरे माजी आप क्या कर रही हो, मैं खुद ले लेती। सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा, डर मत, इसमें जहर नहीं है, मार नहीं डालोंगी तुझे, तुझे नई सास चाहिए होगी, पर मुझे अभी भी, तुही मेरे घर की बहु चाहिए। बहु ने अपनी सास को रोते हुए गले से लगा लिया, सास भी रो दी, पहली बार और कहा, चल खाना खाले। फिर मजाग करते हुए कहा, फिर मेरे पैर दबाने, चले आना, और ये ख्याल मन में मत लाना कि सास पैर बोलती है, किसी दिन में इसका गला भी दबा दूँगी, क्योंकि कभी मैं भी यही सोचती थी, दोनों खूब हसने लगी, कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं, बस बाते करवी होती हैं, दोस्तों, उम्मीद करती हूँ, आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी, कहानी पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक करें, और अगर चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और घंटी को दबाना ना बोलें, जिससे की अगला वीडियो आपको सब्सी बालें लो, थैंस!